सो गाइस सुबह सुबह का कुछ ऐसा नज़ारा है, आप देख सकते हैं, वहाँ पे रिवर है एंड इधर पूरा का पूरा आपको माउंटेन माउंटेन दिख रहा होगा एंड उधर Mechuka है जी। हेलो इंडिया, कैसे आप सब? मैं ठीक हूँ और स्वागत करता हूँ आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। तो गाइज आज है हमारी 200 डेज जर्नी का पंद्रहवा दिन एंड आज पंद्रह दिन कंप्लीट हो गया है एंड मैं हूँ अभी इस वक्त Mechuka में और अभी जो मौसम है भाई साहब देख सकते हो, अभी सूरज देवता थोड़ी थोड़ी ऊपर आ चुके हैं एंड अभी ना सात बज रहे हैं जी। और क्या ही बताऊँ, कल रात में कल इसी मतलब इसी जगह पे कैंप किया था एंड यहाँ पे कुकिंग किया था, आपको अभी दिख रहा होगा सारा सामान ऐसे ही पड़ा हुआ है। और आ, बा, बाकी का आप इधर देख सकते हो जी पूरा का पूरा ग्राउंड है एंड उधर सर का घर है और पूरा Mechuka टाउन वहाँ पे है, ठीक है। एंड क्या ही बताऊँ, कल रात में जो दिक्कतें हुआ, दिक्कत तो कुछ नहीं हुआ, मैं मतलब जब खाना बना रहा था, कुक कर रहा था, तो उसमें थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी, बट मतलब किसी भी न किसी तरह मैनेज करके मतलब खाना बन गया जी। कल रात में अच्छे से खा भी लिया। जब टेंट में जब सोने गया ना तो फिर रात में ना बारिश स्टार्ट हो गई, मतलब पूरी रात ना थोड़ा थोड़ा करके हल्का हल्का करके बारिश होता रहा, बूंदा बूंदी। आप अभी भी आपको टेंट पे दिख रहा होगा थोड़ी थोड़ी जो भी है ना, अभी धूप से पूरा सूख गया, बट अभी थोड़ी थोड़ी इस साइड में देखो जी, इस वाले साइड में आपको दिख रहे होंगे। एंड इधर भाई का टेंट है और आप देखो उस साइड में रिवर, आदित्य भाई का <laughs> भाई
कौन से भाई का भा, भाई कौन से है? या हेलो गुड मॉर्निंग Mechuka.
मजा आ रहा है ना यार।
काफ़ी काफ़ी।
आप देख सकते हो इधर वाले रिवर साइड जस्ट पास में ही कैंपिंग किए थे, यहाँ पे रिवर है या पूरा का पूरा इधर देख लो जी। एंड काफ़ी कल मज़ा आया इस जगह पे कैंपिंग करके, क्या ही बताऊं। <laughs> और रात में ना यहाँ पे थोड़ी सी टेम्परेचर बढ़ जाता है, रात में ठंडी लग रही थी ना भाई, रात रात में ठंडी लग रही है, बट बट अभी ना मॉर्निंग का वक्त हो रहा है, अभी थोड़ी थोड़ी ठंडे ज़्यादा नहीं है, अभी सूरज भगवान भी ऊपर आ चुके हैं।
काफ़ी काफ़ी ठंड लगी थी रात में।
एंड उधर वाले आपको दिख रहा होगा हैंगिंग ब्रिज, और इधर पूरा का पूरा माउंटेन, इसको ये वाला माउंटेन, ये वाला जो माउंटेन आप जो देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा आप इसको गंजे वाले बोल सकते हो, ठीक है।
आज वहाँ चलना है आज वहाँ चलना है।
नहीं तो पूरे रास्ते में जितना भी दिखाया है ना आपको जंगल वाला ही दिखाया है, बट हाँ हाँ माउंटेन के ऊपर जाएंगे अभी, बस थोड़ी सी अभी ना मैं बस ब्रश व्रश करके फ्रेश हो गया हूँ, बट कोई नहीं, अभी थोड़ा स्नान वगैरह कर लेता हूँ जी।
मैं क्या बोल रहा हूँ? आज उन पे चलना है माउंटेन पे। लंबा ट्रैक।
इस वाले रिवर वाले में बहुत ही ठंडा पानी है, बहुत ही ठंडा, बट कोई नहीं, अभी स्नान करते हैं, स्नान करके फिर आपको उधर की साइड चलते हैं Mechuka साइड में घुमाने। एंड ये गंजे वाले पहाड़ देखो ना, हरियाली इसका देखो ना कितना मस्त आ रहा है। एंड ऊपर अभी जाऊंगा ना वहाँ पे वो बादल वाले, जहाँ पे आपको बादल दिख रहे हैं ना, उससे सबसे ऊपर हाइट में जाऊंगा, ठीक है। तो काफ़ी मजे आने वाले हैं। और <laughs> यार क्या ही बताओ, इस वाले जब आप वीडियो देख रहे हो ना तो मतलब आपको भी काफ़ी मज़ा आ रहा होगा। आप घर पे रहकर यहाँ इस वाले जगह पे, मैं समझ लो यहाँ से पास में चाइना बॉर्डर कितना किलोमीटर होगा?
यहाँ से मैं चाइना वालों से पूछ के आऊँ।
हाँ अरे चाइना बॉर्डर लमसम नहीं भी तो नहीं, यहाँ से मतलब 40 या 50 किलोमीटर के राउंड हो गए। यहाँ से मतलब जाने का रास्ता भी है, बट कोई नहीं, देखते हैं जी। अभी हमें यहाँ पे तीन चार दिन रुकना है और आप भी इस नेचर को एंजॉय करो इस खूबसूरत सी जगह पे। ऐसा लग रहा है कि मैं स्विट्जरलैंड में आ गया हूँ, फर्स्ट बार ऐसे वाले नज़ारे मैं देख रहा हूँ जी, ठीक है। तो अभी फिलहाल के ना अभी कैंप वगैरह जो भी है अभी मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा, क्योंकि दो तीन दिन यहाँ पे रहना है। अभी यहाँ से बस रेडी होकर ना अपना स्नान करके फ्रेश हो लेता हूँ, उसके बाद फिर निकलता हूँ आपको घुमाने के लिए, ठीक है। चलते हैं फिर, अभी फ्रेश हो लेते हैं, स्नान कर ले। फ्रेश तो हो लिया हूँ, ब्रश व्रश कर लिया हूँ, बस थोड़ी सी ठंडी पानी में स्नान करूँगा ना मैं आज थोड़ा फ्रेश हो जाएगा। तो जी आप ब्रिज देख सकते हो, ये वाली ब्रिज है, हैंगिंग ब्रिज तो नहीं है ये, गाड़ी वगैरह पार करने वाले हैं। इधर ऐसे रोड एंड इधर है ब्रिज, और हमें जाना है ऊपर, वो वाली जो आपको दिख रहा है ना उंगली के सामने, वो जो वो वाली चोटी जो दिख रहा है, वहाँ पे जाना है। एंड अभी ना मतलब क्या है बताओ, प्लान में थोड़ी सी चेंजिंग हो गया, मैं बता रहा हूँ। और हमारी जो कैंपिंग जो मैं किया था ना उधर रिवर के जस्ट पास में, वहाँ पे काफ़ी दूर इधर आ गया, इसलिए इस वजह से दिख नहीं रहा है, ठीक है जी। और प्लान में हमारा जो चेंजिंग ये हुआ कि अभी मैं ना मतलब स्नान करने वाला था, फ्रेश होने वाला था, और कपड़े वपड़े थोड़े से वॉश करना था, सारे कपड़े गंदे हो गए। बट प्लान में यही चेंजिंग है कि पहले जा रहे हैं माउंटेन पे, माउंटेन घूम लेते हैं एंड उसके बाद जब आएंगे ना वहाँ से, अभी तो नौ बज रहे हैं जी, अभी मॉर्निंग में जो आपको व्यू दिखाऊंगा ना ऊपर से थ्री सिक्सटी, वो व्यू आप देखकर खुश हो जाओगे। एंड उसके बाद जब आएंगे ना तो थोड़ी बहुत कपड़े वो वॉश करेंगे, फिर देखते हैं खाना वगैरह भी बनाएंगे, नहीं तो आज होटल में कहीं खा लेंगे। तो फिर उसके बाद फ्रेश होंगे। एंड ये वाली ब्रिज कुछ ऐसा है, और रिवर आप देखो, ये है रिवर। आपको काला काला सा पानी दिख रहा होगा, बट काला पानी नहीं, हमें पत्थर दिख रहा है, पूरा क्लियर पत्थर दिख रहा है। पता नहीं आपको दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा, बट पानी का ना बहाव बहुत ही तेज है। उधर वाले साइड में आप देखो, गाड़ी भी आ रही है इस पर, कितना मस्त व्यू है ना। ये देखो जी, हमें तो पत्थर दिख रहा है, पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, आप लोग बताना। तो जी अभी अपनी ट्रैकिंग स्टार्ट हो गई है, और अभी ज़्यादा नहीं, नीचे से थोड़ा ही ऊपर अभी आया हूँ और काफ़ी थक गया। आप देख सकते हो उधर वाले माउंटेन आपको दिख रहे होंगे, पूरा बादल से घिरा हुआ। और जब ऊपर चलेंगे ना काफ़ी मज़ा आने वाला है। एंड रास्ते आप देख सकते हो कितने, मतलब रास्ते तो है नहीं यार, खुद से रास्ते बनाकर जाना पड़ रहा है, <laughs> पता ही नहीं चल रहा वहाँ तक जाना है, उसके बाद फिर उधर वाले साइड भी जाना है। कोई नहीं, काफ़ी थक रहे हैं क्योंकि ट्रैकिंग पता है कितनी हार्ड है। वैसे तो हमारे पास लगेज है नहीं, मतलब बहुत इजी है मान के चलो तो, बट फिर भी यार शरीर का जो बॉडी का थकावट होता है ना, वो क्या ही बताऊँ। ठीक है, चलते हैं अभी ऊपर में चढ़ते हैं, फिर आपको व्यू दिखाते हैं अच्छा वाला। एंड रास्ते तो काफ़ी खतरनाक वाले, जो बारिश की वजह से ना सारे गीले पड़े हुए हैं। मिट्टी वाला पहाड़ है ये, पत्थर वाला नहीं, पूरा का पूरा मिट्टी। इसी वजह से ना इस पर क्या बोलते हैं, बड़ा वाला पेड़ पता नहीं क्यों नहीं है, बट घास बहुत ही ज़्यादा है। देखने में लग रहा था वहाँ से गंजा वाले पहाड़, बट आप घास देख सकते हो, ऐसे पूरे के पूरे घास भरे पड़े हुए हैं। चलते हैं गाइस ऊपर फटाफट, अभी मॉर्निंग का टाइम है, नौ बज रहे हैं, काफ़ी मज़ा आ रहा है ठंडी ठंडी। हो, ये क्या चीज़ का पेड़ है?
कौन?
ये वाली आम का है?
ये आम का है शायद। हाँ।
मेरे को तो आम नहीं लग रहा।
आम कुछ भी Arunachal Pradesh में तो आम शायद एक दो पेड़ मैं देखा होगा। बट इसमें कुछ खाने के लिए नहीं है ना? ओ कुछ भी नहीं है इसमें। कोई नहीं, चलते ऊपर कुछ ना कुछ तो खाने के लिए मिलेगा ही। बट ऐसे वाले पहाड़ों से क्या उम्मीद लगा के रखे जो सारे गंजे पड़े हुए हैं। एक भी पेड़ नहीं है। <laughs> गंजे गंजे कब से गंजे बोले जा रहा हूँ। तो जो आपको दिख रहा होगा वो है पूरा का पूरा Mechuka टाउन एंड वहाँ तक है। आपको पता नहीं दूर तक दिख रहा होगा या नहीं कैमरे में, बट वहाँ तक पूरा का पूरा इधर Mechuka का ही व्यू है एंड वहाँ पे ब्रिज है। और मैं ना अभी आधे रास्ते चढ़ गया हूँ, चढ़ाई पूरा हो गया। नीचे से आप देख सकते हो कितना नीचे से आया, वहाँ से आया हूँ यहाँ तक का। और ऊपर में जाना है, सबसे ऊपर वहाँ तक जाना है। काफ़ी ज़्यादा थक गया, पाँच मिनट बस यहाँ पे रेस्ट करेंगे एंड फिर ऊपर जाकर ना वहाँ पे एक मतलब नीचे से मैं कल देखा था Mechuka लिखा हुआ था, ठीक है, Mechuka उस वाले जगह पे जाकर आपको दिखाऊंगा एंड वहाँ से पूरा व्यू दिखाऊंगा। अभी से तो यहाँ पूरा पूरा नहीं दिख रहा होगा, थोड़ी बहुत बस रिवर दिख रही होगी ये पानी वाले, एंड उधर Mechuka मेन टाउन हो गया और उधर तक भी है आगे तक। वहाँ पे एक रनवे है, एयरपोर्ट वगैरह, पता नहीं एयरपोर्ट नहीं है, मतलब ऐसे ही नॉर्मल वाला छोटा सा एयरपोर्ट है, रनवे आपको दिख रहा होगा जी। एंड व्यू काफ़ी प्यारा है। उफ यार देखने में कितना इजी लगता है नीचे से कि मतलब ज़्यादा नहीं आधे घंटे में चढ़ जाऊंगा चढ़ जाऊंगा, बट अभी ना आधे घंटे से ऊपर हो गया ट्रैक करते हुए, काफ़ी थक चुके हैं। एंड उधर भाई साहब वहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं और वहाँ पे ऊपर वाले माउंटेन पे जाना है। और व्यू कुछ ऐसा आप देख लो, क्या ही बताऊँ, मतलब देखने में हर एक चीज़ माउंटेन तो आपको लगेगा बस पास में ही है, बट जब आप उसको ट्रैकिंग करते हो, जब चढ़ाई स्टार्ट करोगे तब आपको पता लगेगा कितना टाइम लगता है जाने में। नीचे से देखने में बहुत मज़ा आ रहा था, काफ़ी खूबसूरत है, बट खूबसूरत तो है, ऐसी बात नहीं है। शरीर थोड़ा सा इसलिए थक रहा है क्योंकि ट्रैकिंग करने में ना मतलब थोड़ा जैसा हम सोचे थे कि एक घंटे में पहुंच जाएंगे, बट ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादा टाइम लगता है। सो आप अगर कभी भी आए ना, और एक चीज़ और बता दूं, इधर वाले पहाड़ों पे ना पानी वगैरह कुछ नहीं मिलते, ठीक है, तो नीचे से पानी अपना लेकर आना क्योंकि सारे मिट्टी वाले पहाड़ है, पत्थरों वाले नहीं है कि आपको पानी निकलते रहेंगे। और आपको नीचे में रिवर साइड दिख रहा है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप सोचोगे कि इस वाले पहाड़ से पानी मतलब मिल जाएगा पीने के लिए, नहीं मिल पाएगा, इसलिए अपना कुछ खाने के लिए और पानी वगैरह अपना कुछ लेकर ही आना ट्रैक करते हुए, नहीं तो रास्ते में जब प्यास लगेगी लगेगी ना भाई साहब, हालत ख़राब हो जाएगी। जैसे अभी हमारी हुई पड़ी, बट मैं नीचे पानी पी लिया था बट लेकर नहीं आया, पर कोई नहीं, आधा घंटा का और है, आधे घंटे में भी ना ऊपर चढ़कर फिर उसके बाद नीचे जाएंगे तो अच्छे से पानी पियेंगे। एंड अभी आप देख ही सकते हो थोड़ी थोड़ी धूप भी निकल गई है, मौसम अभी ठंडा था यार, थोड़ी सी और भी ठंडा होता ना मज़ा आता ट्रैकिंग करने में। चलो जी भाई साहब थकना नहीं है। ओ और उधर पहाड़ों के पीछे क्या है?
मैं नहीं थकने वाला। वही तो देखने के लिए जा रहा हूँ।
<laughs> यार भाई साहब उधर ना पहाड़ के पीछे क्या है, इधर वाले साइड तो खैर दिख रहा है कि हमें इधर पूरा Mechuka का Mechuka पूरा सिटी पूरा पड़ा हुआ है, ठीक है, बट उधर वाले पहाड़ों में क्या है मेरे को ये नहीं ये नहीं पता। एंड इधर आप देखो, इधर भी आपको पहाड़ दिख रहे होंगे।
काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ। एंड आपको भी चलकर दिखाते ऊपर में, उधर वाले साइड में क्या है जी। तो जी अभी ना आपको एक हेलीकॉप्टर दिख रहा होगा वहाँ पे। वो वाली जाकर वहाँ पे लैंड करेगा, देखना। आप लोग। लैंड करेगा, पता नहीं शायद क्रॉस कर जाएगा। हेलीपैड तो वहीं पे बनाया हुआ है। यार आगे चला गया। आर्मी वालों की है वो। शायद वो घूम कर आया राउंड लगाकर। क्योंकि काफ़ी हाइट पे है ना, वो एक राउंड ऐसे लगाएगा, चक्कर लगाएगा, फिर लाकर यहाँ पे शायद लैंड कर पाए। यार चलते चलते ना काफ़ी थक गया। एंड एक यूनिक बात ये आपको बताता हूँ, पहाड़ों में खासकर मैं था नीचे में रुका हुआ था वहाँ पे। मेरे को लग रहा था ना कि ये जो आप देख रहे हो, यही वाले पहाड़ पे बस चढ़ना है। एंड उसके बाद पीछे वाले व्यू देखेंगे। बट ऐसा नहीं, जैसे जैसे छोटे छोटे पहाड़ को मैं चढ़ता जा रहा हूँ, चढ़ता जा रहा हूँ, वैसे वाले बड़े पहाड़ ख़त्म ही नहीं हो रहे यार। ऐसे करते करते पता नहीं पीछे और भी होंगे, क्योंकि शायद मेरे को ऐसा ही लग रहा है। आप देखो छोटा छोटा जितना भी आपको दिख रहा होगा ना, ये ऐसे ऐसे छोटे छोटे वाले जो पहाड़ है, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। ट्राई करते हैं एक लास्ट बार यहाँ पे जाकर, उसके बाद अगर उस साइड हुआ तो फिर नहीं जाऊँगा यार, लेकिन आपके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। कोई नहीं, चढ़ते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा थक गया यार, धूप भी थोड़ी थोड़ी है ना, पानी नहीं मिल रहा। मेन पानी मिल जाता ना तो ऐसे क्या, वो काले वाले पहाड़ देख रहे हो ना उसके पीछे, वहाँ पे भी चला जाता, यहाँ से छलांग लगाता सीधा वहाँ पे चला जाता। बट ये मत कमेंट करना कुछ भी बोले जा रहे हो जोश में आकर, बट अभी भी जोश है। चलो अब उधर देखो कितना खूबसूरत वाला नज़ारे है ना। एंड उधर ना छोटे छोटे जितने भी आपको घर दिख रहे होंगे वो सारे विलेज है। अब पता नहीं एक छोटी सी रिवर भी है वहाँ पे, पता नहीं कैमरे में दिख रहा होगा नहीं, आप अच्छे से देखना। यार भाई साहब काफ़ी थक गया। ओ यार इतनी मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना यार। इतना रिस्क लेकर आप सभी को इतने अच्छे वाले लोकेशन, इतने अच्छे वाले व्यू दिखा रहा हूँ। जब मैं जब आया ना मेरा दिल खुश हो गया ऐसे वाले व्यू देखकर। Mechuka काफ़ी खूबसूरत जगह है यार। आप देखो उधर बड़े वाले माउंटेन्स है उधर उधर एंड बीच में जो आप जो गैप जो देख रहे हो ना, इसी गैप में पूरा का पूरा Mechuka सिटी है। यार इतनी मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख लियो तो आगे भी देखना, क्योंकि आगे भी मैं अच्छे अच्छे जगह दिखाने वाला हूँ आपको। एंड Arunachal Pradesh की ये जो सीरीज जो हमारी चल रही है, पता नहीं जो भी हो, अभी काफ़ी दिन यहाँ पे रहने वाला हूँ। चलो ये मैं क्या बोले जा रहा हूँ यार, फालतू चीज़ें।
यार पीछे वाले जब जब व्यू आपको दिखाऊँगा ना उधर वाले बड़े वाले माउंटेन, आप देखकर खुश हो जाओगे। कोई नहीं, अभी चलते हैं। भाई भी आगे आगे चला गया ऊपर में। तो जी जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहा था फाइनली अब यहाँ तक चढ़ ही गया। एंड मैं सोचा था पहाड़ों के पीछे क्या होगा, अब देख लो काले काले वाले जो पहाड़ जो दिख रहा है ना, कैसे वाले नज़ारा है। इसके आगे उधर साइड में खाई है, आगे गए हो भाई? आगे उस साइड में, आगे वाला साइड में शायद खाई है, उधर वाले में पूरा का पूरा नीचा। एंड आप ये पूरा का पूरा व्यू देखो, उधर पूरा नीचा है डाउन में।
क्या भाई क्या बोल रहे थे? हाँ पूरा उधर खाई है।
इधर आप देखो जी वो रिवर जो दिख रहा है ना, हम लोग का ट्रैकिंग वहीं से स्टार्ट हुआ था वो वाले ब्रिज से। एंड पूरा इधर सिटी एक बार 360 आपको बस दिखा दे रहा हूँ। एंड एक मज़े वाली बात ये है, मज़े वाली क्या है यार, मैं उतना दूर अब मतलब जा नहीं सकता, दिखने में लग रहा था नीचे से नहीं दिख, जो मैं बोला था ना कि वहाँ पे लिखा हुआ पहाड़ों के सबसे ऊपर है Mechuka, वो यहाँ से काफ़ी दूर है। एंड मेरे को लगा कि मैं ऊपर चढ़कर ना यहाँ से मतलब चला जाऊँगा, बट यार नहीं जा सकता। ये वाले जो रास्ते जो देख रहे हो ना इधर वाले, ऐसे जाते हैं नीचा होकर फिर चढ़ना पड़ेगा, फिर ऊपर वाले वो वाले माउंटेन के पार करके उधर वाले साइड में है जी। एंड कसम से बताऊँ तो जितना मेहनत करके ऊपर आया ना, ऐसे वाले व्यू देखने के बाद सारे के सारे थकान दूर हो गया यार, दिल खुश हो गया। एंड आप भी देख सकते हो यार कितना प्यारा व्यू है। ओह। आप ना यार इस वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना यार। ऐसी वाली जगहों पे शायद ही कम लोग आए हैं अब तक, मतलब यूट्यूबर में भी आए हैं बट काफ़ी कम लोग आए हैं यार इतने खतरनाक वाले डेंजर वाले रास्ते को क्रॉस करके। हमें यहाँ तक आने में लमसम सात दिन लग गए नीचे वाले पासीघाट से ऊपर आने में, क्योंकि बारिश और लैंडस्लाइड की वजह से ना क्या ही बताओ हालतें ख़राब हो गई थी। एंड यहाँ पे नेटवर्क नहीं चलता Mechuka में, ये बहुत बड़ी बात है। बाकी का सारा चीज़ आपका इसमें ओके है, मार्केट भी अच्छा है, मैं अभी चलकर आपको दिखाऊंगा। एंड बस एक मेन चीज़ है नेटवर्क, आप विदाउट नेटवर्क ऐसे रह भी नहीं सकते हो, मैं भी नहीं रह सकता, बट क्या करूँ यार हमारी वीडियो नहीं आ रही है। बट फिर भी कोई नहीं, ये वीडियो जब तक आएगी तब तक तो कंटिन्यू ही आएगी, क्योंकि जब, जब ना ये वीडियो आएगी तब तक मैं मतलब नेटवर्क जोन में चला जाऊँगा। बट कोई नहीं जी, अभी एडजस्ट करते हैं। मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रखा है। ओह यहाँ पे ना काफ़ी ट्राई किया था कल मतलब वाईफाई के लिए, बट वाईफाई नहीं हो पा रहा था। डीसी ऑफिस गया, डीसी ऑफिस में तो यार गजब ही मतलब बदतमीजी से बात कर रहे थे, बोल रहे थे बाजार समझ रखा है क्या ऐसे वैसे। वहाँ वाईफाई थे, मतलब लोकल लोग ना सारे लोग चला रहे थे, बट हमें वो वाईफाई नहीं दे रहे थे, पता नहीं क्यों। हमने बोला कि हमें एक बस मैसेज छोड़ना है अपने घर में या कॉल करना है, पैसे भी हमें ऑनलाइन करके निकालने थे क्योंकि एटीएम हमारे पास था नहीं। अब मतलब हमारे पास था बट आदित्य भाई के पास नहीं था, तो ऐसे मतलब किया गया यार, मेरे को अच्छा नहीं लगा। काफ़ी सारे लोग, मैं आज चलकर दिखाऊंगा आपको, वहाँ पे काफ़ी सारे लोग ना मतलब ऐसे ही बैठ कर अपने अपने फ़ोन चलाए जा रहे हैं वाईफाई से, बट हमें वाईफाई नहीं मिला, डीसी ऑफिस में नहीं मिला वहाँ पे। एंड उससे आगे एक पता नहीं एक और था पोस्ट ऑफिस था, वहाँ पे भी वाईफाई शायद थे, तो वहाँ पे गया तो वहाँ पे ऑलरेडी पहले आठ आठ कनेक्ट थे, बट वहाँ की मेरे को एक चीज़ अच्छा लगा कि उन्होंने भाई साहब ने पासवर्ड बताया, बट वहाँ पर कनेक्ट नहीं हो पाया क्योंकि उसमें ना लिमिट कनेक्ट दिया हुआ था, उसमें दस बारह लोग ही कनेक्ट कर सकते हैं, उसके अलावा कोई नहीं कर सकता। तो कोई नहीं जी, कल तो हो नहीं पाया वाईफाई, कल शाम में मैं ट्राई किया था, बट आज चल के देखते हैं आज कहीं ना कहीं, बट हमें नहीं लगता ऐसा कि मिल पाएगा यहाँ पे। काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ यार, और प्यास भी अभी लग रही है।
कोई नहीं, यहाँ पे जो घूमना था देखना था देख लिया। एंड यहाँ से अब चलते हैं नीचे, अभी थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। एंड पूरा का पूरा अभी आपको Mechuka भी घुमाना है। नीचे वाले साइड में तीन चार हैंगिंग ब्रिज है, हैंगिंग ब्रिज भी यहाँ का एक्सप्लोर कर लेंगे, क्योंकि इससे पिछले वाले जितने भी हैंगिंग ब्रिज एक्सप्लोर किया ना काफ़ी डेंजर वाले थे। और देखते हैं आगे कहाँ तक क्या हो पाता है। ठीक है जी, अभी पाँच दस मिनट यहाँ पे रेस्ट करेंगे, फिर वहाँ से यहाँ से नीचे के लिए चलेंगे, क्योंकि अभी ना प्यास भी काफ़ी लग गया, नहीं तो पानी का अगर मतलब कोई सुविधा होता तो शायद वहाँ तक जा सकता था, क्योंकि अभी टाइम बहुत बचे हुए हमारे पास। बट पानी नहीं रहने की वजह से हमें यहाँ से नीचे जाना पड़ेगा। कोई नहीं, चलते हैं फिर। पहाड़ों में ना एक चीज़ देखने में मज़ा आता है, जैसे आप देखो ना वहाँ पे पूरा का पूरा बादल से नीचे आपको देखो कैसा सा दिख रहा होगा। इधर वाले एरिया में धूप, हमारे वाले साइड में धूप यार, मतलब कहीं धूप कहीं छाँव। उधर वाले भी पहाड़ में आपको दिख रहे होंगे, उधर आप देखो जी। ठीक है भाई थक कर वहाँ पे बैठ गया है, मैं अभी इतना नीचे पे आ गया हूँ, क्योंकि हमें ना अभी चाहिए पानी। पानी <laughs> बहुत बड़ी गलती कर दी यार। आप सब में से अगर कोई भी अगर आ रहे हो या फिर यहाँ नहीं कहीं पे भी जाना, अगर जिस पहाड़ों में पानी की दिक्कत हो ना वहाँ पानी लेकर जाना यार। यहाँ पे ना काफ़ी सारे लोग हमें बोल रहे थे, बट नीचे से हमने पानी पीकर सोचा यार क्या लेकर जाऊँ, थोड़ी सी मतलब दिक्कत होती है, एक तो ऐसे भी अपना शरीर लेकर चढ़ना थक जाते हैं। कोई नहीं, चलते हैं, चलो ऊपर, ठीक है जाओ। ठीक है जी, हम चलते हैं नीचे, भाई साहब ऊपर जा रहे हैं।